बहुत ज़रूरी खबर आज के Video में आपके लिए अर्जेंटली, ये Video को आप पूरा देखिए क्योंकि फेड वापस आ चुका है, फेड की मीटिंग है और कल जब यहाँ पर कयामत की रात हो सकती है क्योंकि कल है 27 जुलाई। अब देखिए ये Video मैं आपको इसीलिए बनाकर बता रहा हूँ क्योंकि पिछले बार जब मैं Video बनाया था कि कयामत की रात होगी और फेड इंटरेस्ट रेट बढ़ाएगा, तब फेड ने 0.75 इंटरेस्ट रेट बढ़ाया, जिसके बाद बाजार 10% तक टूट गया एक दो हफ्ते में और अभी कुछ एक दो प्रतिशत की रिकवरी हुई है और पिछले दो दिन से लगातार एफ I I यहाँ पर सेल करके भाग रहे हैं और बाजार लगातार नीचे गिर रहा है। दो इंपॉर्टेंट चीज़ है जिस पे आपको ध्यान देना है, दो बहुत बड़े इकोनॉमिक इवेंट यहाँ पर होने वाले हैं। पहला आज आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर सात बजे के आसपास कंज्यूमर कॉन्फिडेंस डाटा जो है यूएस का, वो उसके बारे में इस Video में बताऊंगा और 27 तारीख को फेड की मीटिंग है उसके बारे में इस Video को बताएंगे। उससे पहले आज का मार्केट देख लेते हैं क्या चल रहा है और मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कौन से शेयर अट्रैक्टिव है और कौन से शेयर आपको महंगे दिखाई दे रहे हैं जिससे आप और क्लियरिटी के साथ इन्वेस्टमेंट कर पाएँ। तो अभी आपको बाजार दिख रहा होगा 500 पॉइंट आज गिरा है, कल भी बाजार यहाँ पर गिरा था, आज भी बाजार एक प्रतिशत के आसपास गिरा है। निफ्टी यहाँ पर 16,800 के बाद वापस 16,500 को तोड़ चुका है। तो ये एक खबर है। और क्या-क्या शेयर गिरे हैं वो एक बार हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो जो शेयर गिरे आपको दिख रहा होगा, रामको 10% की गिरावट है, परसिस्टेंट 7% की गिरावट है और एम्फेसिस, ओ मल्टी बैगर स्टॉक 6% की गिरावट है। देखिए मैं टेक में इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करता हूँ, रुचि नहीं लेता हूँ। अगर आप टेक में इन्वेस्टमेंट करते हैं, टेक्नोलॉजी को फ्यूचर समझते हैं, तो एम्फेसिस एक मल्टी बैगर स्टॉक है, कभी भी तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार जा सकता है। तो एम्फेसिस को एक्यूमुलेट कर सकते हैं अगर आप टेक में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो 1700 से 2000 के प्राइस पे बहुत ही अच्छा और बहुत ही मल्टी बैगर ये स्टॉक है। उसके नीचे मिलेगा तो मैं भी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर दूंगा। वैलिएंट ऑर्गेनिक आज 6% की गिरावट देखने को मिली है, ये भी एक मल्टी बैगर स्टॉक है जी, इसमें भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। एल एन टी टेक्नोलॉजी यहाँ पर 2700 के पास होगा तब लेने की यहाँ पर सोचेंगे अगर आप टेक में इन्वेस्टमेंट करते होगे तो। तो सारे टेक स्टॉक्स, ये तो आम बात है कि फे-, फेड रेट हाइक करने वाला है तो टेक स्टॉक ज़्यादातर गिरेंगे, एल एन टी इन्फोटेक हो गया, तो टेक स्टॉक्स में आपको यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है, ये है। और एन एस ई का भी एक बार देख लेते हैं, एन एस ई में क्या-क्या गिरा है। तो इन्फोसिस आज 4% गिरा है, हिंदुस्तान यूनिलीवर 3%। देखिए हिंदुस्तान यूनिलीवर तो ऐसा स्टॉक है कि एवरीडे बाय है, जब आपको मन करे तब आप बाय कर ले। बजाज ऑटो 3900, 3300 इसका सही बाइंग प्राइस है। आयशर मोटर 2000 सही बाइंग प्राइस है। तो ऊपर हो गए हैं पिछले एक महीना बाजार काफ़ी स्टेबल रहा है 15-20 दिन, और अभी दो दिन से वापस बाजार में पैनिक हमें देखने को मिला है।
मैं अगर निफ्टी में से आप लेने बोलोगे तो मैं यहाँ पर एक शेयर अगर बाय करूँ तो वो है H D F C life, इस वक्त बहुत अच्छे अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे मिल रहा है। और दूसरा शेयर अगर आप मुझसे कहोगे बाय करने तो मैं शायद H U L, H U L क्योंकि थोड़ा महंगा हो गया है तो नेस्ले ले लूँगा या ब्रिटानिया ले लूँगा। तो ये दो मेरी पिक है एन एस सी में आ, आज का मार्केट देखते हुए। क्या क्या बढ़ा है वो भी एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं, नज़र डाल लेते हैं जिससे अपन को क्लैरिटी हो। तो ग्रुप ए शेयर अगर देखें, ठीक है, उज्जीवन, बजाज फिनसर्व, इन्हें तो फ़ायदा होगा रेट हाइक से, इसलिए ये शेयर बढ़ रहे हैं। विनाती ऑर्गेनिक्स तीन प्रतिशत बढ़ा है, ये भी एक स्टॉक है, any time every day buy है। कैस्ट्रॉल बढ़ा है, जेके सीमेंट भी आपको अच्छा दिखाई दे रहा है, ईपीएल एक अच्छा स्टॉक है, जो अच्छे स्टॉक है, रामको सीमेंट अच्छा स्टॉक है, वो मैं आपको यहाँ पर बता दिया। बाकी अब बात करते हैं कि यहाँ पर क्या इकोनॉमिक इवेंट है जिसके लिए आज मैं Video बना रहा हूँ, और आप अलर्ट हो जाइए क्योंकि बाजार में बहुत बड़ी वॉलेटिलिटी आ सकती है, विक्स इंडिकेट कर रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट डाटा जो आने वाला है वो आज है, जिसका नाम है कंज्यूमर कॉन्फिडेंस डाटा। आज भारतीय समय अनुसार साढ़े सात बजे, यानी डाउ खुलने के बाद आधे घंटे बाद आपको नज़र बनानी है डाउ पे, वॉलेटिलिटी से आप समझ जाएंगे। अब देखिए कंज्यूमर कॉन्फिडेंस डाटा जो है ये क्या होता है, ये हर महीने रिलीज किया जाता है। ये बताता है कि कंज्यूमर का, यानी कि हमारा, हम सबका, आपका मार्केट को लेके, इकोनॉमी को लेके भरोसा कितना है। तो जितना ज़्यादा भरोसा उतना अच्छा, और जितना कम भरोसा उतना खराब। तो जनरली जब सौ के नीचे कंज्यूमर कॉन्फिडेंस डाटा हो जाता है तो वो रिसेशन इंडिकेट करता है, यानी कि सारे लोगों को लग रहा है रिसेशन आने वाला है। और सौ से ऊपर रहता है, इसका मतलब है कि लोग काफ़ी खुश हैं, इकोनॉमी को लेके कोई चिंता वाली बात नहीं है। अभी क्या है कि देखिए दो हज़ार बीस के बाद पहली बार, दो हज़ार बीस के बाद पहली बार कंज्यूमर कॉन्फिडेंस डाटा सौ के नीचे आया है, सौ के नीचे आ गया है जी। और ऐसा अनुमान है कि आज रात को साढ़े सात बजे डाटा सौ के नीचे तो आएगा ही आएगा, मुझे लगता है कि सत्तानवे के आसपास आएगा और सत्तानवे के भी नीचे आ सकता है। अब की पॉइंट आपको नोट करना है, साढ़े सात बजे आप गूगल में सर्च करेंगे यूएस कंज्यूमर डाटा क्या आया है, लिखेंगे तो अपने आप आ जाएगा। सत्तानवे के अगर थोड़ा भी नीचे आया 96.9, 96.7, 96.5, तो डाउ जोन्स 300 पॉइंट गिर जाएगा, गारंटी के साथ बता रहा हूं, ये आप लिख लीजिए। और अगर 97 के ऊपर आता है, 97.5, 97.7 या 98, तो डाउ जोन्स 200-300 पॉइंट बढ़ जाएगा। तो दोनों साइड डेविएशन है, प्लस 300 माइनस 300, ये बात गारंटी के साथ आप लिख सकते हैं। जब डाटा आएगा तो आप इसको मार्केट में देख लेंगे।
अब आप पूछ सकते हैं कि अंकित जी आप ये सब क्या बताते हैं, मतलब देखिए मैं हमेशा से बिलीव करता हूं कि मार्केट जो है वो इकोनॉमिक इवेंट पे चलता है, ना कि ट्रेडिंग इवेंट पे चलता है। आप चार्ट वार्ट देख के ज़्यादा कुछ पता नहीं लगा सकते। साढ़े सात बजे जैसे ही ये डाटा आएगा आप पता लगा लेंगे कि मार्केट किस तरफ डाइवर्ज करने वाला है, और उस हिसाब से अगर आप पोजीशन लेंगे ट्रेडिंग में भी तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से पैसा बना पाएंगे। अदरवाइज उसे देख के तो कुछ समझ में नहीं आएगा। अब बात करते हैं दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट, मेगा इवेंट, क्योंकि फेड यूएस का सेंट्रल बैंक, इसके बाद जो मीटिंग है फेड की वो सितंबर में, यानी कि अगस्त हो गया, सितंबर हो गया, अभी दो महीने का टाइम मिल गया उनको। तो ये मीटिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है जुलाई में। और डेट्स मैं आपको टाइम बता देता हूँ कि फेड की मीटिंग यहाँ पर कब कब कितने बजे, तो आप अलर्ट रहेंगे। तो कल भारतीय शेयर बाज़ार में तो फेड की मीटिंग नहीं है, परसों उसका इम्पैक्ट आपको दिखाई देगा, क्योंकि फेड जो है वो रात को बारह साढ़े बारह बजे आता है यहाँ पर मीटिंग करने। तो टाइमिंग मैं एक बार आपको बता देता हूँ कि क्या क्या टाइमिंग रहने वाला है। तो देखिए साढ़े साढ़े ग्यारह बजे सत्ताईस जुलाई को साढ़े ग्यारह बजे एफ ओ एम सी का इंटरेस्ट रेट बढ़ा कितना है वो डिसीज़न यहाँ पर सामने आ जाएगा। अब अनुमान ये है, करंटली चल रहा है 1.75% पे रेट, अनुमान ये है कि ढाई प्रतिशत तक जाएगा। अगर ढाई प्रतिशत से एक भी पॉइंट बढ़ता है, यानी अनुमान मार्केट ये लगा रहा है कि कल फेड आएंगे जेरोम पॉवेल और 0.75% का रेट बढ़ाने वाले हैं, ये बात बिल्कुल तय। अगर 0.75 से ज़्यादा रेट बढ़ाएंगे तो market crash कर जाएगा, 0.75 से कम बढ़ाएंगे, 0.5 अगर बढ़ा देंगे तो मार्केट बूम कर जाएगा। तो यहाँ पर प्लस 600 का डेविएशन है, प्लस माइनस 600 का डेविएशन है। 0.75 पे रखते हैं तो मार्केट में ज़्यादा वॉलेटिलिटी नहीं देखने को मिलेगी, और अगर यहाँ पर 1% बढ़ा देते हैं तो सीधा माइनस छः सौ है, कोई यहाँ पर डाउट नहीं है। और अगर माइनस बढ़ाते हैं 0.50 में बढ़ाते हैं तो यहाँ पर डाउ जोन्स प्लस जाएगा। एक और चीज़ है देखना वाली बात है कि ऑपरेटर कई बार इसका उल्टा करता है, एक दिन बाजार बढ़ा देता है फिर उसके दो दिन यहाँ पर काटता है। तो इससे भी आपको अलर्ट रहना है कि हो सकता है ख़राब खबर आए लेकिन बाज़ार बढ़ जाए, लेकिन उसके बाद ऑपरेटर अगले दो दिन या पूरा हफ्ता फिर बाज़ार को गिरा के पूरा प्रॉफिट जो है वो यहाँ पर ले लेगा, क्योंकि हम यहाँ पर ये सोच के चलते हैं कि हमारे हिसाब से मार्केट चले, लेकिन मार्केट शॉर्ट टर्म में ऑपरेटर के हिसाब से चलता है। तो ये एक बात है। तो आपको देखना पड़ेगा 27 तारीख के रात को साढ़े ग्यारह बजे। कैसे देखेंगे तो आप गूगल में देख सकते हैं, नहीं है तो आप ज्वाइन कर लीजिए Market Maestroo को, सब्सक्राइब के बाजू में ज्वाइन है, ज्वाइन कर लेंगे। साढ़े ग्यारह बजे आपको बता दूंगा इंटरेस्ट रेट यहाँ पर क्या डिसीजन लिया है फेड ने और मार्केट किस तरफ यहाँ पर जाने वाला है, और सारे इकोनॉमिक इवेंट हम लोग यहाँ पर Market Maestroo में कवर करते ही हैं। तो सब्सक्राइब के बाजू में ज्वाइन है, ज्वाइन कर लीजिए और उस हिसाब से एक अच्छा शेयर आपके लिए लेकर आऊँगा, वो भी आप जान जाएंगे उसी टाइम पे। तो यहाँ पर ये दो बड़े इवेंट है जिसके कारण हमें ऐसा लग रहा है कि वो जो कयामत वाली रात है वो यहाँ पर वापस आ गई है। तीसरा और आखिरी चीज़ इस Video में विक्स। देखिए विक्स इंडिकेट कर रहा है वॉलेटिलिटी का, तो कहीं ना कहीं वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर वॉलेटिलिटी मतलब दोनों साइड में यहाँ पर हो सकता है, सिंगल साइड विक्स नहीं है। विक्स बहुत ज़्यादा गिर जाता है तो वो सिंगल साइड है कि बाजार अब ऊपर जाने वाला है, और बढ़ जाता है तो नीचे गिरने वाला है। विक्स इस वक्त यहाँ पर प्लस माइनस दोनों तरफ इंडिकेट कर रहा है, मतलब विक्स को खुद कंफ्यूजन है कि यहाँ पर क्या यहाँ पर डिसीजन निकल कर आएगा, क्योंकि क्रूड ऑयल अभी भी सौ के ऊपर, सौ के आसपास बना हुआ है और यहाँ पर जेरोम पॉवेल क्या डिसीजन लेंगे, क्या वोटिंग निकल कर आएगा, क्या इंटरेस्ट रेट आएगा, क्या कंज्यूमर कॉन्फिडेंस डाटा आएगा, ये सब। इसीलिए दो दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और मैं तो जून में ही आपको बता दिया था कि जुलाई के FED meeting के बाद ही मैं कोई इन्वेस्टमेंट करूंगा, इसलिए थोड़ा Video भी कम आ रहा था। एक बार एक अगस्त से जब डिसीजन सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा तो हम अपने इन्वेस्टमेंट को उस हिसाब से उस दिशा में आगे लेकर जाएंगे, क्योंकि रिसेशन का खतरा लगातार बना हुआ है। और एक इनसाइडर न्यूज़ बोनस आपके लिए इस Video में, क्योंकि आप देख रहे हैं एफओएमसी के जो मेंबर है उसके अंदर से एक यहाँ पर खबर निकल कर आई है कि इस बार जेरोम पॉवेल stock market को शॉक देने वाले हैं। तो यहाँ पर उन्होंने सिर्फ इतना बताया है, जो अंदर की खबर है ब्लूमबर्ग के तरफ से वो यही है कि इस बार मार्केट को शायद शॉक देने वाले हैं जेरोम पॉवेल। अब शॉक का मतलब है कि एक परसेंट का रेट हाइक कर देंगे क्या, ये भी हमें देखना पड़ेगा, क्योंकि आज तक इतिहास में एक परसेंट का रेट हाइक तो मैंने देखा नहीं है किस प्रकार से मार्केट बिहेव करेगा। सीधा आप एक परसेंट ही बढ़ा दोगे, क्योंकि पॉइंट सेवन फाइव भी बढ़ाया था तो भी वो बीस तीस साल का सबसे बड़ा हाइक हो गया था एक सिंगल टाइम में। अभी एक प्रतिशत तो उससे भी ज़्यादा हो गया। तो यहाँ पर क्या है, या फिर जेरोम पॉवेल को लगेगा नहीं इन्फ्लेशन जो था वो यूक्रेन रशिया के कारण था, वन टाइम था, हम कंट्रोल कर लेंगे तो 0.5 बढ़ा देता हूँ, 0.5 बढ़ाएंगे तो मार्केट बूम कर जाएगा। सो इट्स ऑल डिपेंड करता है कि जेरोम पॉवेल क्या आके बोलते हैं। तो Video में क्या होगा मैं आपको बता दूंगा, कोशिश करूंगा रात को ही Video बना दूं, रात के बारह बजे। अगर आप आज के Video में दस हज़ार लाइक देंगे तो फेड की मीटिंग में रात में ही Video बनाकर यहाँ पर कवर कर दूंगा। उम्मीद है आप सब इतना प्यार जरूर दें कि मैं रात में आकर आपको एक बार Video बनाकर बता दूं कि मार्केट किस तरफ यहाँ पर जाने वाला है। तो अगर आप फेड की मीटिंग जानना चाहते हैं क्या डिसीजन होगा, कैसे होगा और उसका आउटकम क्या होगा मार्केट में, अभी के अभी Video को लाइक कर दे, कमेंट करके यहाँ पर आप बता सकते हैं कि आपका क्या सोचना है, मार्केट किस तरफ जाएगा आप मुझे बता सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट मूवमेंट है ये, आपसे छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि ये छूटा तो बहुत नुकसान हो सकता है। यहां पर हमें देखना पड़ेगा क्या डिसीजन निकल कर आ रहा है, क्या आउटकम निकल कर आ रहा है। तो आप यहां पर जरूर अलर्ट रहे। मेरा काम है हर बार आपको पहले से बता के रखूं, अलर्ट करके रखूं। Always prepare for the worst to get the best. हमेशा वर्स्ट के लिए प्रिपेयर रहें ताकि आपको बेस्ट यहां पर मिल सके। इसी के साथ इस Video को खत्म करते हैं, देखते हैं जेरोम पॉवेल क्या डिसीजन लेते हैं। इस Video में इतना ही। शेयर जरूर करिए हर भारतीय के साथ ताकि उन तक ये मैसेज पहुंच जाए कि जेरोम पॉवेल डिसीजन यहां पर लेने वाले हैं। इस Video में इतना ही, मिलता हूं आपसे अगले Video के साथ में।